सबस्क्राइब कीजिए SK Tutorial चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटिस्ट मोर एजूकेशनल वीडियो की नोटिफिकेशन्स को पाने के लिए हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू SK Tutorial फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे नाटा यानि कि National Aptitude Test in Architectures के previous year के question paper को Friends, आज के इस वीडियो में जो हम लोग देखेंगे ये है previous year यानि कि 2014 के questions paper है ये general aptitude का है सिर्फ आप लोग देख सकते हैं Friends, ये वीडियो में फिर इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि Nata Genesis में देखा गया है General Aptitude में कुछ-कुछ questions जो है 1 और 2 year के बाद repeat किया जाता है कुछ questions को इस वुझे से यदि आप लोग इस वीडियो को भी देख लेते हैं तो आपके लिए helpful हो सकता है और Friends, ये जो वीडियो है आपका General Aptitude का episode number 13 है यदि आपने 1 to 12 episode नहीं देखा है तो आप चैनल के playlist सक्षन से जाकर के देख सकते हैं तो Friends, questions नमबर पहला है आपके screen पर An horizontal supporting cross piece over an opening is called Option A है latest, B है lean tail और C है lancet और D है leader तो इसका जो सही answer होगा वो आप लोग observe करें ऐसे मैं इसका answer सही बता देता हूँ इसका जो सही answer होगा वो होगा option B lean tail आप देख सकते हैं, मैं सभी questions का answer नहीं बताऊंगा आप लोग इसको mock test यानि की model set के तरह आप लोग इसको खुद से पहले solve करें solve करने के बाद आप description में इस सभी questions का answer दिया हुआ है आप वहाँ से match कर सकते हैं तो friends मैं अब आप लोगों से बिदा लेता हूँ आप लोग इस videos को पूरा देखें और questions, सभी questions को solve करें इसके बाद आपना answer को check करें और possible हो सके तो आप अपना score को भी comment में लिखर के share करें तो friends फिलाल आज के इस video में बस इतना ही रखते हैं अब लोग देखे मैं अब आपते हैं झाल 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 झाल